मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं पंचक, जो कि दिसंबर 2023 में लगने वाले हैं उसके लिए। तो जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक तो जरूर करिए, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिए। मित्रों पंचक दिसंबर में कब से कब तक है ये बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको पंचक के बारे में बताना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सर्वाधिक जो गतिशील ग्रह हैं वो है चंद्रमा। चंद्रमा लगभग सवा दो दिन में एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश कर जाते हैं, क्योंकि चंद्रमा का जो रास्ता है वो सबसे छोटा है। चंद्रमा को पृथ्वी का चक्कर लगाना होता है तो ये रास्ता बहुत ही छोटा हो जाता है, और सभी ग्रहों को सूर्य का चक्कर लगाना होता है तो बहुत बड़ा रास्ता ये हो जाता है। तो ऐसे में चंद्रमा सबसे जल्दी एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं। तो जब राशि में कुंभ राशि में चंद्रमा का आगमन होता है और मीन राशि तक, कुंभ और मीन दो राशि होते हैं, तो इन दोनों में जब चंद्रमा आते हैं तो ऐसे पंचक का निर्माण होता है। तो सवा दो दिन कुंभ के और सवा दो दिन मीन के, तो लगभग साढ़े चार दिन का पंचक बनता है इस प्रकार से। और पंचक में सभी प्रकार के महत्वपूर्ण कार्य करने से हमें बचना चाहिए। किन्हीं किन्हीं खास पंचक में हम कर सकते हैं, लेकिन मोटे मोटे तौर पे यही है कि पंचक में कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए। अविवाहित लोगों की विवाह की बातें भी इसमें करना वर्जित होता है। अगर इन समयों में किसी की मृत्यु भी हो जाए तो उनके मृत्यु के अंतिम संस्कार में भी विशेष प्रकार की सावधानी बरतनी चाहिए। विवाह वगैरह मांगलिक कार्य तो इसमें नहीं ही होते हैं। तो आइए जान लेते हैं दिसंबर 2023 में कब से कब तक पंचक रहने वाले हैं। तो रविवार 17 दिसंबर 2023 को रात्रि के सात बजकर तीन मिनट से पंचक आरंभ होगा और इसकी समाप्ति गुरुवार 21 दिसंबर को रात्रि के ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट पर होगी। अर्थात रविवार 17 दिसंबर से लेकर गुरुवार 21 दिसंबर तक पंचक रहने वाला है। यह पंचक चूंकि रविवार से आरंभ होगा तो ऐसे पंचक को रोग पंचक कहते हैं। रोग पंचक के कारण इन 4-5 दिनों में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य नहीं करना चाहिए। ये बहुत ही कष्टकारक और मानसिक परेशानी को देने वाले हो जाते हैं। तो कोई भी महत्वपूर्ण कार्य है आपका तो इसमें करने से बचिए। सर्वथा इस मुहूर्त का त्याग ही करना चाहिए हर कार्य के लिए। तो इन्हीं तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।